हेलो गाईज मेरा नाम है साहिल तो आज हम बात करेंगे सुप्रा हाइवाइड और इंफ्रा हाइवाइड मसल्स और उनकी नब स्प्राइड के बारे में तो गईज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि सुप्रायर्ड और इंफ्रायर्ड मसल्स को कैसे याद रख सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो गईज आप याद रख सकते हैं टॉस हमेशा MS धोनी जी ही जीतते हैं टॉस हमेशा MS धोनी जी ही जीतते हैं तो गईज हम पहले इंफ्रा हाइवाइड मसल्स लिखेंगे इंफ्रा हाइवाइड जो कि मारे पास टोटल फोर मसल्स होंगी तो गईज टी टी से मारे पास आएगा थाइरो हाइवाइड थाइरो हाइवाइड गईज ओ से मारे पास आएगा ओमो हाइवाइड ओमो हाइवाइड गईज इसकी दूब वैली होती है सुपीरियर वैली गईज थर्ड मसल्स आएगे मारे पास एस से जो की होगी है मारे पास स्टर्नो हाइवाइड स्टर्नो हाइवाइड और फोट मसल्स आएगे मारे पास एस से स्टर्नो थाइवाइड स्टर्नो थाइवाइड तो गईज अब सुप्रा हाइवाइड मसल्स लेखेंगे सुप्रा हाइवाइड जो की हमारे पास टोटल फाइव मसल्स होंगी तो गईज पहली एज से हमारे पास आएगी हाइवाइवाइड हाइवाइवाइड सेकेंड आएगे मारे पास M से जो क्योंकि आएगे मारे पास Milo High White गैज थर्ड आएगे मारे पास S से स्टाइलो हाइवाइड और फोर्थ आएगे मारे पास D से डाइगेस्ट्रिक तो गैज डाइगेस्ट्रिक के भी दो वैली जोंगे मारे पास एंटिरियर एंड पोस्टिरियर एंटिरियर एंड पोस्टिरियर वैली अब गैज लास्ट्रिक आएगे मारे पास G से जी से ऊचे मेंठास जी नियो हाई वाईड जी नियो हाईवाईड आज तो गॽएज हमने मसर्स कंप्लीट कर लिया इनकी नर्ब और देख लेते तो पहले थायरो हाईवाईड थायरो हाईवाईड को स्पपलाई करेगी सिवन थ्रो cranial nerve 12 जो की होती है हमारे पास hypoglossal hypoglossal अब गाइज ओमोहायोईड इसकी दो वैलीज होंगी तो superior valley को स्प्राइब करती है superior root of एंसा सभी कैलिस गाइज एंसा सभी कैलिस आपने सर्वाइकल प्लक्स में बढ़ा होगा और inferior root को करेगी inferior root of एंसा सभी कैलिस अब गाइज तर्नो हाइवाइड को स्प्लाइब करती है एंसा सभी कैलिस जिसकी root value होती है हमारे पास c1 2 & 3 अब गाइज सुप्रा हाइवाइड मसल देख लेते हैं तो सबसे पहले आगी हायो ग्लॉसस इसको स्प्लाइब करती है है इपो ग्लॉसल नर्ब जो कि वहती हमारे पास cranial nerve number 12 है इपो ग्लॉससल गैज माइलो हाइवाइड को स्प्लाइब करती है नर्ब 2 माइलो हाइवाइड नर्ब 2 माइलो हाइवाइड जो कि ब्रांच होती है मैंडीबूलर नर्ब की मैंडीबूलर नर्ब गैस टाइलो हाइवाइड को स्प्लाइब करती है फेशियल नर्ब जो कि होती है मैंडीबूलर नर्ब को तो इन दोनों को एक ही नर्ब स्प्लाइब करेगी अब पोस्टीर वैली पोस्टीर वैली को स्प्लाइब करती है फेशियल नर्ब फेशियल नर्ब अब लास्ट मसल हमारे पास बच्ची है जीनियों हाय जिसको स्प्लाइब करती है सीवन थ्रो क्रेणियल नर्ब नमबर 12 जो कि होती है हमारे पास हाइपो ग्लोसल हाइपो ग्लोसल थेंक यू हाइपो ग्लोसल